सब्सक्राइब करें मेरा चैनल सोपर टेकनोलजी लेटस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन दबाएं वेलकम तुम्हें चैनल सोपर टेकनोलजी मेरा ना मंदीप दुल्ड दोस्तों वेबैक्स के लेटर मैं आल्लेडी वीडियो अप्लोड कर चुका हूँ कि वेबैक्स को मुवाइल में कैसे यूज करने है लेटप में कैसे यूज करने है कैसे मीटिंग स्केजूल करनी है कैसे स्टूडेंट्स ने लिंक के तुरू जोईन करने है कैसे स्क्रीन शेर करनी है दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखने बाद है कि अगर teacher laptop के through video के साथ audio share करना चाहता है जाज YouTube की video के audio के साथ कैसे share करना है यह सभी देखने के लिए बढ़े रहे मेरी video के end तक दोस्तो आप को install करने के बाद आपने sign in करना है username and password के साथ दोस्तो username and password फिल करने के बाद आपने sign in पे click करना है उसके बाद आपको यहां पे type की screen show होगी अगर आप meeting को join करना चाहते तो अपने enter meeting information पे clicker के meeting को join करना है अगर आप meeting को schedule करना है तो आपने यहां पे clicker के meeting को schedule करना है starting meeting पे clicker के meeting start कर लेनी है अगर आप बैक्डराउंड चेंज करना जाते है तो आपने चेंजे बैक्राउंड पर क्लिक करना है आपकी background चेंज हो जाएगी दोस्तों उसके बाद आपने start meeting पे clicker के meeting start कर लेनी है दोस्तों दूसरी तरफ मैं मॉयल से as a student meeting जोयर करूँगा जैसी मैं यहाँ पे join meeting पे clicker के meeting जोयर कर रहाँ दोस्तों अभी यहाँ पे teacher and student के बीच meeting start हो चुकी है teacher के पास यहाँ पे option आ रही है microphone को on off करने की, camera को on off करने की, recording की, participant को control करने की and chat की and meeting को end करने की दोस्तों यहाँ पे third number पे option आ रही है share content की जैसे आप यहाँ पे click करते हो तो आपके पास यहाँ पे बहुत सी option शो होगी दोस्तों अगर आपकिसी particular tab को choose करना चाहते तो आपकिसी particular tab को choose कर सकते हो otherwise आपने screen share पे click करके sharing start कर देनी है दोस्तों अभी आप यहाँ से कुछ भी share कर सकते हो दोस्तों जैसे अभी यहाँ पे मैं Youtube की video share करूंगा दोस्तों जैसी हम यहां पे क्लिक करते हैं हमारी वीडियो शेरिंग स्टार्ट लेकिन दोस्तों यहां पे आपकी वीडियो के साथ आडियो शेर नहीं होगी सिर्फ आपकी वीडियो ही यहाँ पे share होगी दोस्तों अगर आपके PC में कोई file saved है कोई lecture saved है अगर आप उसे play करोगे तो आपकी वीडियो के साथ audio नहीं share होगी तो उसके लिए आपने क्या करना है मैं आपको बताने बला हूँ तो आपने stop sharing करनी है stop sharing करने के बाद आपने फिर से share पे क्लिक करना है share पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे show होगा optimize for text enemies आपने यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको साथ में यहाँ पे option शोगी optimize for the motion and video आपने यहाँ पे क्लिक करना है दोस्तो अब आप यहां से कुछ भी शेर करो आप स्क्रीन शेर करो जा आप कुछी फाइल को शेर करो जो भी कॉंटेंट आप यहां पे शेर करोगे उसकी वीडियो के साथ आडियो शेर होगी जैसे मैं आपको यहां पे शो कर रहा हूँ कि अगर आपके पास कोई MP4 लेक्चर कोई वीडियो सेवड है तो आपने उसे कैसे प्ले करने है दोस्तो आपने जस्ट उस वीडियो को प्ले कर देने दोस्तो यहाँ पे वीडियो के साथ औडियो भी शेर हो रही है आपने पर्टिकूरल इस ओप्शन को चूज करने है जो मैंने आपके बताई है मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहता हूँ आपने जस्ट यहाँ पे अप्टिमाइज फॉर मोशन एड वीडियो पे क्लिक करना है और साथ में आपने यहाँ पे टिक करना है शेर यूर कम्प्यूटर आडियो इस ओप्शन के बाद आप वीडियो के साथ आडियो को शेर कर सकते हो दोस्तों अगर आपकी बैबैक्स या किसी अदर एब्जुकिशन एप करे टो करिया तो मेरी वीडियो के कमेंट बोक्स में कमेंट कीजिए मैं आपके आर कमेंट कर अप्लाई करूँगा थैंक यू फर वाचिंग प्लेज सब्सक्राइब मैं चल्म पर मोटेक्न का अप्डेट्स